Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम शाही अरबी की सब्ज़ी बनाएँगे, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बनती है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने अरबी ली है। अरबी को अच्छे से छील कर धो लिया है और साफ़ कर लिया है, इसे अच्छे से पोंछ लिया है। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के फिर इसे कट करेंगे। आप जैसे भी पीस कट कर करना चाहते हैं कर सकते हैं। मैं इस तरह गुलाई में कर रही हूँ। अगर आज की recipe आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। इसी तरह मैंने सारी अरबी को इस तरह पीसेस में कट कर लिया है। अब इसे फ्राई करेंगे। गैस पे मैंने पैन रखा हुआ है ऑयल गर्म होने के लिए। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें कटे हुए अरबी डाल देंगे और इसे फ्राई करेंगे। अरबी हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है और बहुत सी बीमारियों से बचाव करती है। ये ब्लड प्रेशर, दिल से जुड़ी समस्या से बचाती है। अरबी में सोडियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है। ये कैंसर से भी बचाव करती है। अरबी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसे निकाल लेंगे। अरबी की सब्ज़ी की recipe मैंने पहले भी शेयर की हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अरबी की सब्ज़ी, मसालेदार अरबी की सब्ज़ी की recipe मैंने शेयर की हुई है। अगर आप मसालेदार अरबी की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो मेरी वो recipe ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आज मैं शाही अरबी बना रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप भी इस तरह घर में अरबी की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए, शाही अरबी की सब्ज़ी घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। हम सारी अरबी निकाल ली है हमने, अब ऑयल भी निकाल लेंगे और दो चम्मच के करीब ऑयल रखा है मैंने। अब इस पर तेज़पत्ता, दालचीनी डाली है, साबुत काली मिर्च डाली है, साबुत जीरा डाला है। इसे हल्का सा हिला लेंगे और लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। मैं ग्राइंड किया हुआ लहसुन अदरक डाल रही हूँ मैं। अगर आप इस तरह अरबी की सब्ज़ी बनाएँगे ना, यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी आप सभी को। जो अरबी की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते उन्हें भी बहुत अच्छी लगेगी, मांग मांग कर खाएँगे घर में सभी ऐसी सब्ज़ी अगर बनाएँगे तो। लहसुन प्याज हमारा भुन चुका है, अब इसमें प्याज डालेंगे।
प्याज को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। अरबी जो होती है मधुमेह के रोगियों के लिए भी बहुत अच्छी होती है और जिन्हें वज़न कम करना हो ना, उन्हें भी अरबी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अरबी में बहुत सारे प्रोटीन, विटामिन्स, पोटाशियम, कैल्शियम आदि पाए जाते हैं और आयरन भी काफ़ी मात्रा में होता है इसमें। प्याज हमारा भुन चुका है, अब इसमें टमाटर डाल दिया है मैंने। अब हरी मिर्च डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डाला है मैंने आधा चम्मच के करीब और थोड़ी सी कश्मीरी लाल पाउडर डाला है, कश्मीरी मिर्च। इससे कलर अच्छा जाता है कश्मीरी लाल मिर्च से। अब इसमें थोड़ी सी क्रीम डाल रही हूँ, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाता है शाही अरबी के लिए, जो बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास क्रीम ना हो, फ्रेश क्रीम, तो आप फ्रेश मलाई जो होती है ना, उसे अच्छे से फेंट लें और वो डाल सकते हैं इसमें। कुछ टाइम के लिए इसे ढक देंगे दो मिनट के करीब। ये देखिए ऑयल छोड़ दिया है हमारे मसालों ने, मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें फ्राई की हुई अरबी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप भी ज़रूर बनाइएगा। अब इसमें दूध डाल रही हूँ, आप चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं, जो बिल्कुल ऑप्शनल है। दूध डालने से जो बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट देगा। जो इसकी ग्रेवी बनती है ना जी, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आता है अगर इसमें दूध डालते हैं तो। थोड़ा सा दूध और डाल देंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से पाँच मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम हमने लो रखा है।
चेक कर लेते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये सब्ज़ी हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल शाही अरबी बन के बिल्कुल रेडी है। आप भी इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको जो मेरी recipe कैसे लगी ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.